नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ श्रुति। कांग्रेस जब मध्य प्रदेश के कद्दावर नेता jyotiraditya scindia के बीजेपी में जाने का गम मना रही है, ठीक उसी समय पार्टी के पुरानी सहयोगी RJD ने भी उसे जोर का झटका दिया है। RJD ने अपने हिस्से के दो राज्यसभा सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों के पर्चे भी दाखिल करवा दिए, जबकि कांग्रेस उसे लोकसभा चुनाव के दौरान किए गए वादों की याद दिलाती रह गई। RJD के राज्यसभा सांसद और पुराने कारोबारी premchand gupta को टिकट मिलना तो तय माना जा रहा था, लेकिन नए खिलाड़ी अमरेंद्र धारी सिंह को RJD का टिकट मिलना सबको चौंका गया। यहां तक कि RJD के नेता भी उन्हें नहीं जानते थे, क्योंकि पर्चा दाखिल करने से पहले किसी ने उन्हें देखा भी नहीं था। फैसले पर लालू की मुहर। अमरेंद्र धारी सिंह पटना के रहने वाले हैं और बड़े कारोबारी हैं, जाति से भूमिहार हैं और देश के कई हिस्सों में उनका कारोबार फैला हुआ है। RJD ने अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को राज्यसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के चयन के लिए अधिकृत किया था। लालू प्रसाद ने ही premchand gupta और अमरेंद्र धारी सिंह की उम्मीदवारी पर मुहर लगाई और हाल ही में गुरुवार को दोनों ने अपना पर्चा भी दाखिल कर दिया। RJD के इस फैसले से कांग्रेस सकते में है, क्योंकि उसे भरोसा था कि RJD लोकसभा चुनाव के दौरान किए गए वादे को पूरा करते हुए एक सीट कांग्रेस को देगी। बीजेपी से आए बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा को राज्यसभा भेजकर कांग्रेस jyotiraditya scindia के जाने के गम को कम करने की कोशिश करती, लेकिन कांग्रेस हाथ मलती रहेगी। RJD ने वादों को भुलाते हुए अपने दोनों उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। कांग्रेस और RJD का बिहार में लंबा साथ रहा है और हर बार कहीं ना कहीं कांग्रेस ठगी जाती रही है। पिछले लोकसभा चुनाव में जब कांग्रेस ने चौदह सीटों की मांग की, तब RJD ने उसे ये कहकर नौ सीटें दी कि एक सीट राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस के हिस्से में जाएगी, लेकिन तेजस्वी यादव को शायद अपना वो वादा याद नहीं रहा। उन्होंने कहा कि वो बात अब खत्म हो गई है। वहीं बता दें आपको कि तेजस्वी यादव ने कहा कि जो शीर्ष नेतृत्व है राजद और कांग्रेस का, उनकी बात हो गई है। सोनिया जी की बात थी, वो हमने लालू जी के पास बात रख दी। बात शीर्ष स्तर की बातचीत के बाद खत्म हो चुकी है। तेजस्वी ने कहा कि हम लोगों ने कांग्रेस को बहुत मौका दिया है और हर बार कांग्रेस को साथ लेकर चलने का काम किया है। आगे भी ये कोशिश जारी रहेगी।
लेकिन कांग्रेस का कहना है कि गठबंधन में इस तरह का व्यवहार उचित नहीं है। कांग्रेस के प्रवक्ता प्रेमचंद मिश्रा ने RJD के द्वारा उनके बिहार प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल के पत्र को फर्जी कहने पर कांग्रेस ने आपत्ति जताई। RJD के इस एक तरफा फैसले से कांग्रेस खेमे में नाराजगी है और इसका असर आने वाले विधानसभा चुनाव और महागठबंधन के अस्तित्व पर भी पड़ सकता है। बता दें आपको कि हाल ही में कांग्रेस के कद्दावर नेता माने जा, जाते रहे jyotiraditya सिंधिया ने कांग्रेस का दामन छोड़ बीजेपी का दामन थाम लिया और इसके बाद से ही कांग्रेस सकते में है। क्योंकि अगर बात करें jyotiraditya सिंधिया की तो राहुल गांधी के बेहद करीबी माने जाते रहे हैं jyotiraditya सिंधिया, लेकिन उन्होंने जिस तरह से कांग्रेस का दामन छोड़ा है और बीजेपी का दामन थाम लिया है, कहीं ना कहीं ये कांग्रेस कांग्रेस जो है अब कहीं ना कहीं पतन की ओर चलती जा रही है। बता दें आपको कि मध्य प्रदेश में जिस तरह से jyotiraditya सिंधिया ने जो है कांग्रेस से इस्तीफा दिया है, उसके बाद से ही कमलनाथ की सरकार गिरने की कगार पर पहुंच चुकी है। अब देखना बेहद ही दिलचस्प होगा कि मध्य प्रदेश में किस तरह से यहां पर नया मोड़ आएगा, क्या बीजेपी यहां पर कमल खिला पाएगी? क्योंकि बता दें आपको कि jyotiraditya सिंधिया के इस्तीफे के बाद, इस्तीफे के साथ साथ ही लगभग 22 विधायकों ने इस्तीफा दिया है और इसी के साथ ही कमलनाथ की सरकार गिरने की कगार पर पहुंच चुकी है। क्या कमलनाथ सरकार गिर जाएगी? क्या यहाँ पर जिस तरह से जनता के चुनावों के द्वारा, जनता के वोट के द्वारा फिर से इस कांग्रेस ने सत्ता में वापसी की थी, तो क्या अब जनता के इस फैसले को नकार दिया जाएगा? क्या अब फिर से बीजेपी मध्य प्रदेश में कमल खिलाएगी? आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।